दोस्तों, लंबे समय के बाद वो दिन फाइनली आ गया जब बिलकिस बानो को कोर्ट की तरफ से न्याय की उम्मीद दिखाई दी। पिछले कई महीनों से बिलकिस बानो अपने आरोपियों के खिलाफ कोर्ट के चक्कर लगा रही थी। बार-बार वो कोर्ट जाकर एक ही बात कह रही थी कि उसे इंसाफ चाहिए, उसे इंसाफ दिलाया जाए। आज वो दिन, आज वो घड़ी बिलकिस बानो के सामने आ ही गया जब देश के मुख्य न्यायाधीश ने बिलकिस बानो की याचिका पर सुनवाई को हामी भरते हुए बड़ी बात कह डाली। दोस्तों, इस पूरे वीडियो में आपको बताएँगे कि सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने बिलकिस बानो केस को लेकर किस तरीके से अहम बातें कही है। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि बिलकिस बानो आज भी उन आरोपियों की वजह से डर के साए में जी रही है और वो आरोपी खुली हवाओं में सुकून से रह रहा है। कायदे से तो उसे इतनी कड़ी, इतनी कड़ी सजा मिलनी चाहिए थी कि वो किसी भी महिला के साथ कोई अगर इस तरीके का काम करने का सोचता भी तो इन आरोपियों की सजा को याद करके कांप जाता, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। महिला सशक्तिकरण, नारी सम्मान, नारी सुरक्षा, महिला दिवस जैसी बातें करके महिलाओं के लिए तमाम तरीके की बातें सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दिया जाता है। मंचों से बड़े-बड़े भाषण दे दिए जाते हैं महिलाओं को लेकर, लेकिन असलियत इससे बिल्कुल इतर है। क्योंकि अगर महिला सम्मान सही में होता, नारी सशक्तिकरण की बात सही में होती, तो इन दोषियों को संस्कारी ना कहा जाता, इनके आओ भगत ना किए जाते और ना ही इनको तिलक लगाकर माला पहनाकर आरती उतारी जा रही होती। क्योंकि ऐसा हम सबने देखा कि इन 11 आरोपियों को कैसे स्वागत सत्कार किया गया और एक बड़े पार्टी के विधायक की तरफ से कहा गया कि ये तो संस्कारी है, ब्राह्मण है, पंडित है, इसलिए ये संस्कारी है। और तो और दोस्तों, हम सबने देखा कि कैसे बिलकिस बानो तिल तिल कर घुट रही थी, तिल तिल कर मर रही थी, कैसे उसके सामने वो सब फिर से दोहराया गया जो कभी उसने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि उसके आरोपी एक बार फिर से खुली हवा में जिएंगे, खुली सांस लेंगे, जिन्होंने उसके साथ जघन्य अपराध किया था। दोस्तों, बिलकिस बानो को लेकर अब 11 दोषियों को समय से पहले रिहा करने का फैसला किया गया था। उस फैसले के खिलाफ अब सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई का रास्ता साफ कर दिया गया है। अब लगभग ये तय माना जा रहा है कि बिलकिस बानो का मामला सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के लिए लिस्टेड हो चुका है। दोषियों की रिहाई वाले गुजरात सरकार के आदेश को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुनवाई के लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक विशेष पीठ गठित करने की सहमति जाहिर कर दी है। उन्होंने एक विशेष पीठ गठित करने की बात करते हुए इस पूरे मामले पर सुनवाई को हामी भरा है।
मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ और न्यायमूर्ति पी एस नरसिम्हा और जे बी पारदीवाला की पीठ ने बिलकिस बानो का प्रतिनिधित्व करने वाले वकील शोभा गुप्ता को आश्वासन दिलाया है कि नई पीठ का गठन किया जाएगा और इस पर फिर से सुनवाई होगी। ये दूसरी बार है दोस्तों जब सुप्रीम कोर्ट ने एक विशेष पीठ गठित करने पर सहमति व्यक्त की है। इससे पहले फरवरी में भी शीर्ष अदालत ने ऐसी सहमति व्यक्त की थी। लाइव लॉ की रिपोर्ट के मुताबिक अगर मैं बात करूं दोस्तों तो बिलकिस बानो की वकील एडवोकेट शोभा गुप्ता का दावा है कि इस मामले का पहले भी चार बार जिक्र किया जा चुका है, लेकिन प्रारंभिक सुनवाई और नोटिस के लिए इसे अभी तक लिया जाना बाकी है। इस पूरे मामले का पहली बार 30 नवंबर 2022 को जिक्र किया गया था। इसके बाद इसे जस्टिस अजय रस्तोगी और बेला एम त्रिवेदी की पीठ के समक्ष लिस्टेड किया गया था। जस्टिस रस्तोगी ने पिछले फैसले को लिखा था कि जिसमें गुजरात को क्षमा याचिका पर फैसला करने की अनुमति दी गई थी। हालांकि न्यायमूर्ति त्रिवेदी ने मामले की सुनवाई से खुद को अलग कर लिया था। इसके बाद इस मामले का जिक्र 14 दिसंबर 2022 को किया गया और इसे इस साल 2 जनवरी को अस्थायी रूप से लिस्टेड किया जाना था। 20 जनवरी को शोभा गुप्ता ने फिर से मामले का जिक्र किया, लेकिन निर्धारित तारीख यानी 24 जनवरी को 31 जनवरी को संविधान पीठ के बैठने के कारण इस पर सुनवाई नहीं हो सकी। रिपोर्ट के अनुसार अगर मैं बात करूं तो आखिर में 7 फरवरी को CJI याचिका पर सुनवाई के लिए एक विशेष पीठ गठित करने पर सहमत हो गए। शोभा गुप्ता ने कहा, लेकिन मामला लिस्टेड अभी तक नहीं हुआ और अंतिम जिक्र के 41 दिन बीत जाने के बावजूद भी कोई तारीख दिखाई नहीं दी जा रही है। बिलकिस बानो के साथ 3 मार्च 2002 को भीड़ द्वारा सामूहिक दुष्कर्म किया गया था। उनके परिवार के सदस्यों की उनके आंखों के सामने हत्या कर दी गई थी। ये घटना दाहोद जिले के लिमखेड़ा तालुका में हुई थी। उस समय बिलकिस बानो गर्भवती थी। बिलकिस की उम्र उस समय मात्र 21 साल की थी। इस मामले में उम्र कैद की सजा काट रहे 11 दोषियों को पिछले साल 15 अगस्त को रिहा कर दिया गया था, जब मंच पर, भरे मंच पर लाल किला से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी महिला सशक्तिकरण की बात कर रहे थे, नारी सम्मान की बात कर रहे थे और तमाम तरीके की सीख लोगों को देने की बात कर रहे थे, अपील कर रहे थे कि आप महिलाओं का सम्मान कीजिए, महिलाओं को जो है कहीं भी किसी जगह पर किस डिसरिस्पेक्ट मत कीजिए। इस तरीके की तमाम बातें लाल किला से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जरिए दिया गया और ठीक कुछ घंटे बाद गुजरात सरकार की तरफ से यह आदेश आया कि इन 11 आरोपियों को, 11 दोषियों को जो बिल्किस के दोषी हैं, उनको रिहा कर दिया गया है, क्योंकि इनके संस्कार जो है, इनके आचरण जो है वो अच्छे थे। बिलकिस बानो के साथ हुए सामूहिक मामले में 11 दोषी जब गुजरात सरकार की छूट नीति के तहत जेल से बाहर आए तो उन्हें रिहाई के बाद माला पहनाई गई थी और मिठाइयां भी खिलाई गई थी। इसी रिहाई मामले में सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी कि आखिर इस तरीके के लोगों को कैसे छूट दिया जा सकता है, इस तरीके के लोगों को बाहर कैसे रहने का आदेश दिया जा सकता है जब वो ऑलरेडी इतनी जघन्य अपराध में सजा याफ्ता है, उसको सजा मिल चुकी है। बॉम्बे हाईकोर्ट की तरफ से कैसे इन लोगों को ताउम्र जेल की सलाखों के पीछे रहने का आदेश दिया गया था और इसी पूरे मामले पर ठीक चुनाव से पहले इन 11 दोषियों को छोड़ दिया जाता है। अब सोचने वाली बात है दोस्तों कि बिलकिस बानो का ये जो संघर्ष है वो कितना लंबा रहा है, किस तरीके से वो बार-बार कोर्ट कचहरी का दरवाजा खटखटाती रही, बार-बार न्याय मांगती रही और जब न्याय मिला और न्याय मिलने के बाद जब उसको लगा कि अब सब कुछ ठीक हो चुका है, अब उसके पास कोई भी दुख तकलीफ और ऐसी घटनाओं का जिक्र नहीं होने वाला है, तब अचानक से उसके सामने वो 11 दोषियों की रिहाई का जो फरमान था जिस तरीके से जारी किया गया, मानो उसके पैरों तले से जमीन खिसका दी गई हो। बिलकिस बानो के पति कई बार मीडिया से बातचीत करते हुए, गुहार लगाते हुए कहते हुए नजर आए कि उनको इंसाफ चाहिए, उनको किस तरीके से इंसाफ की उम्मीद है और उन्हें इंसाफ मिल नहीं पा रही है। कैसे बिलकिस बानो जो है अंडरग्राउंड हो गई, लोगों के सामने नहीं आ रही है, उसको डर सता रहा है कि कहीं उसके साथ कोई अनहोनी घटना ना हो जाए, कहीं उसके साथ कोई अप्रिय घटना ना हो जाए। जिस तरीके से अच्छे आचरण का हवाला देकर इन 11 दोषियों को छोड़ा गया है, उन पर कई जो है, कई लोग जो है उन पर एफआईआर दर्ज कर चुके हैं, कई महिलाओं ने उन पर एफआईआर दर्ज कराई है जब परोल और फेरोल को लेकर वो बाहर आए हैं कि कैसे वो महिलाओं के साथ छेड़खानी करता हुआ नजर आया, लेकिन फिर भी इन लोगों को रिहा कर दिया गया और एग्जाम्पल के तौर पर यह कहा गया कि ये लोग जेल के अंदर अच्छे से रह रहे थे। हालांकि जेल के अंदर इन्होंने कितने दिन गुजारे हैं वो इनके अच्छे खासे अगर आप लिस्ट उठाकर देखेंगे तो सब कुछ आपको नजर आएगा। हमने भी आपको कई बार वो खबर दिखाई है कि परोल और फेरोल पर ये कई बार बाहर आ चुके हैं, साल में ये कई दिन तो जेल के सलाखों से बाहर ही रहे हैं। तो अब देखिए दोस्तों कि कैसे CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने इस पूरे मामले पर सहमति जताते हुए ये बात कह डाली है कि अब इस पर सुनवाई होगी और एक टीम भी गठित की जाएगी। दोस्तों, इस पूरे मामले को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ The Nation को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।